हेलो एवरीवन स्वागत है आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWT जॉप में आर्मी पब्लिक स्कूल सिक्षक भरती का अड़र्टीजमेंट जारी किया गया है जहां प्री प्राइमरी टीचर्स की वेकेंसी है प्राइमरी टीचर्स की ट्रेंड ग्रेजवेट टीचर्स क पोस्ट ग्रेजवेट टीचर्स की और नॉन टीचिंग स्टाफ की भी है इस स्कूल में जो है रेजिदेंस की सुविधा भी जो है प्रवाइड की जा रही है हाला कि APS में नहीं की जाती है बट यहां पर आवास की सुविधा आप लोगों को प्रवाइड होगी सभी राज मैस साइंस संस्कृत हिंदी सोसल साइंस ए आई आर्ट एंड क्राफ्ट म्यूजिक दान्स स्पोर्ट्स योगा एंड काउंजलर की प्री प्राम्री टीचर्स और फाउंडिशन लिवल टीचर्स यहां पर जो है वन तू सेकंड ग्लास और नर्सरी तू यू केजी थर्ड त फिफ्त लेव असिस्टेंट केमिस्ट्रि और बाय लोगी की वैकेंसी है एप्लिकेशन फ्रम एट जो है मेन वेबसाइट पर ही मिल जाएगा आप लोगों को यह अप्लिकेशन फॉर्म है क्वालिफिकेशन जो है चेक कर लेते हैं मैं आप लोगों को बता दू सेलेक्शन पर भी जो है यहां teachers रखे जाएंगे और ad hoc base पर भी रखे जाएंगे अभी जो है fixed term पर जिनके पास CSB scorecard है तो वो fixed term में apply कर पाएंगे और जिनके पास CSB scorecard नहीं है ऐसे candidate ad hoc base पर जो है apply कर सकते हैं qualification is experience criteria जो है यहां दिया गया है PZT में अगर economics, commerce and psychology के लिए fixed term पर जो है जो भी candidate apply करेंगे तो CSB scorecard जो होना चाहिए ठीक है और जिनको नहीं पता है तो बता दूँ कि आर्मी पब्लिक स्कूल में जाने के लिए एक scorecard जिसे आप OST या CSB scorecard बुलाते हैं केवल आर्मी स्कूल मे आप जो है apply कर सकते हैं इसी scorecard के base पर एक्जाम होता है उसको clear करने के बाद आपके पाई scorecard आ जाता है तो जो भी candidate fixed term के लिए apply करेंगे तो CSB scorecard उनके पास होना चाहिए पोस्ट graduate teachers के लिए पोस्ट graduation आपका subject में प्लस B.A.D. 50% marks के साथ में होना जरूरी है बिना अनुवव के भी आप apply कर सकते हैं जिनके पास अनुवव है तो काफी अच्छा रहेगा एड़ोग में इस पर जो भी apply करना चाहते हैं इन तीनों subject में तो master degree B.A.D. 50% marks के साथ में आपका होना चाहिए computer science के लिए mtech, computer science, msc इन computer science, mca वाले apply कर सकते हैं अभी जो है अनुवव के लिए इन्होंने लिखा है कि ऐसे candidate जिनके पास अनुवव है तो उनको preference मिलेगी बाकी जो है fresher बिल्कुल apply कर पाएंगे T.Z.T. में mathematics, English, Hindi, Science के social science, science, art and craft, dance and sports के लिए fixed term के लिए अगर आप apply करेंगे तो CSB scorecard होना जरूरी होगा B.Ed चाहिए, CTAT या TAT qualify होना चाहिए add-off ways के लिए जो है आप लोगों को graduation plus B.Ed 50% marks के साथ में और B.Ed जो है इन subject के लिए नहीं चाहिए, art and craft, dance, sports, yoga, music and AI के लिए female candidate B.P.Ed, shall be preferred for yoga उसके बाद जो है non-teaching staff की vacancy है counselor की graduation psychology के साथ में certificate and diploma counseling में third to fifth के लिए यहाँ पर fixed term के लिए CSB scorecard जो है आपका होना चाहिए यानि OST qualify आप हो, graduation के साथ में B.Ed 50% marks के साथ में seated paper 1 आपका qualify होना चाहिए और आपके पास जो है diploma और degree भी होना जरूरी है foundation level teachers के लिए nursery, LKG, UKG, standard 1, 2 तो ad hoc base पर केवल graduation 50% marks के साथ में और आपने जो है कोई भी diploma degree अगर किया है pre-primary level का या फिर B.Ed भी किया है तो भी आप apply कर सकते हैं age and experience criteria के लिए इन्होंने कहा है कि जो भी fresher है जिनके पास कोई अनुवब नहीं है, 40 year age है और बाकी अनुवब है तो उनको 5 साल extra ठीक है 57 year तक के candidate अप्लाए कर सकते हैं और 5 साल की उनको और भी चूट मिलती है अब यह apply कैसे करना है तो सबसे पहले आप लोगों को बता दूँ APS Gopalpur यहाँ से vacancy है स्कूल की main website पर आएंगे यहाँ पर आप देखेंगे advertisement for selection of teachers and staff through LSB on fixed term and ad hoc basis permanent नहीं है application form जो है यहाँ non-teaching staff के लिए है थोड़ा नीचे देखेंगे application form for teaching staff ठीक है यहीं पर qualification आपको यहाँ पर नज़रा जाएगी last date जो है वो आप दिहान देए ज़्यादा समय नहीं आपके पास बहरी राजे के candidate जो है बिल्कुल apply कर सकते हैं बट date जो है वो आप देखें 2 April 2024 तो आपके पास ज़्यादा समय नहीं है तो आप नहीं भेज पाएंगे आपका पहुंचेगा ही नहीं जो भी नज़री के candidate है गोपालपूर ओडिसा में है interview के लिए 4, 5 और 6 April को आपको जाना होगा 100 रुपे का demand draft जो है वो आप यहाँ पर बनवाएंगे जो की Canbera Bank APS गोपालपूर Paywall at Canbera Bank गोला बंदा इसके लिए बनवाना पड़ेगा ठीक है जो की वापिस नहीं होगा यह ध्यान में रखना है non refundable address जो है यह रहेगा Army Public School गोपालपूर Post गोला बंदा District गंजम ओडिसा पिन कॉड नमबर है यह तो जो भी candidate apply करना चाहते है तो application form आप लोगों को main website से मिल जाएगा यह link है main website का यहाँ पर application form मिल जाएगा जो भी नए student है जो कि पहली बार channel को देख रहे हैं बिल्कुल समय पर जो है वीडियो अगर आप देख लेते हैं तो आप लोग जो है notification नहीं आता है और वीडियो जो है late पहुंचता है और date निकल जाती है ऐसे में channel को आप subscribe कर ले bell button को प्रेस जरूर करें ताकि आने वाले वीडियो का notification आप लोगों को समय पर मिल सकें अगर नहीं भी मिलता है तो आप लोगों ने अगर subscribe किया हुआ है channel को तो daily देखते रहें कि कौन सा वीडियो अप्लोड हुआ है ताकि जो है date ना निकले तो चलिए ऐसे ही vacancy जैसे ही और भी सिक्षक भरती की निकलती है भी राज्य की आप लोगों को सूचना दी जाएगी समय पर Thank you